How to recover WhatsApp deleted photo. इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं whatsapp के डिलीट फ़ोटो को वापस कैसे लाएं। अगर आपको whatsapp पे कोई फ़ोटो आता है और गलती से आपसे वो फ़ोटो डिलीट हो जाता है, आप चाहते हैं उस डिलीट फ़ोटो को वापस लाना, लेकिन अगर आपको पता नहीं है तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों whatsapp का डिलीट फोटो को वापस लाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे whatsapp को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे हमारे whatsapp पे कुछ फ़ोटो आया है, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ एक बार। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे whatsapp में तीन फ़ोटो यहाँ पे आया है और यहाँ पे मैंने तीनों फ़ोटो को यहाँ पे डाउनलोड कर लिया। अब दोस्तों डाउनलोड करने के बाद हम यहाँ पे गैलरी पे जाते हैं और इस फ़ोटो को डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा हमारा गैलरी और यहाँ पे गैलरी पे आने के बाद मैंने यहाँ पे तीनों फ़ोटो को डिलीट कर दिया कुछ इस प्रकार से। अगर आपसे भी गलती से डिलीट हो जाता है whatsapp का जो है फ़ोटो, तो आप उसको वापस कैसे ला सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे whatsapp का डिलीट फ़ोटो को वापस लाने का तीन तरीका है। सबसे पहला तरीका आपको whatsapp के अंदर ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको whatsapp को ओपन करना है और यहाँ पे whatsapp open करने के बाद आपको दोबारा से उस चैट पे चले जाना है जिसने आपको फ़ोटो भेजा था। और आपका फ़ोटो अगर गैलरी से डिलीट हो गया हुआ है तो यहाँ पे दोबारा से आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप दोबारा से जो है उस फ़ोटो को डाउनलोड कर सकते हैं। और ये तरीका नया फ़ोटो के साथ काम करता है। अगर कुछ दिन का जो है फ़ोटो है और कोई भेजा है आपसे गलती से गैलरी से डिलीट हो गया हुआ है, तो आप यहाँ पे दोबारा से डाउनलोड कर सकते हैं कुछ इस तरह से, और दोबारा से आपके गैलरी में आपका फ़ोटो आ जाएगा। चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपने देखा मैंने फ़ोटो को डिलीट कर दिया, लेकिन यहाँ पे दोबारा से हमारा फ़ोटो हमारे गैलरी में आ गया। पहला तरीका तो ये रहा डिलीट फ़ोटो को वापस लाने का। अगर आपका whatsapp से डाउनलोड नहीं हो रहा है दोबारा, तो मैं आपको अब बताता हूं दूसरा तरीका। दूसरा तरीका यह है, आपको गैलरी में ही एक ऑप्शन देखने को मिलता है जहां से आप डिलीट फ़ोटो को वापस ला सकते हैं। सिंपली आपको यहां पे एल्बम पर क्लिक करना है और यहां पे नीचे के साइड में आपको जाना है। यहां पे आपको ट्रांस बिन या फिर रिसाइकिल बिन नाम का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन फोटो मैंने जो है डिलीट कर दिया था और तीनों का तीनों फोटो यहाँ पे सेफ है। आपको यहाँ पे अपना फ़ोटो को ढूंढ लेना है और अपने फ़ोटो पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक रिकवर का ऑप्शन होता है, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना डिलीट फ़ोटो को दोबारा से गैलरी में ला सकते हैं। तो यहाँ पे ये रहा दूसरा तरीका। अब मैं आपको बताता हूँ तीसरा तरीका। अगर आपको दोनों तरीका से फ़ोटो नहीं मिलता है तो तीसरा तरीका से हंड्रेड परसेंट आपका डिलीट फ़ोटो मिल जाएगा। इसके लिए आपको एक छोटा सा एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा जिसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। वीडियो के टाइटल पर क्लिक कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। वहाँ पर से जाने के बाद आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सर्च फॉर लॉस्ट फोटो, इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पे आने के बाद आपको परमिशन को अलाउ कर देना है और यहाँ पे अलाउ करने के बाद आपका फ़ोटो ढूंढना ये स्टार्ट कर देगा। आप अपने गैलरी से जो भी फ़ोटो डिलीट कर चुके हैं या गलती से डिलीट हो गया हुआ है वो सभी फ़ोटो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी पुराना पुराना फ़ोटो भी हमारा यहाँ पे आ रहा है जो पहले डिलीट हो चुका है। अब यहाँ पे आपका फ़ोटो जैसे आपको मिल जाता है देखने को, यहाँ पे आपको इसको स्टॉप कर देना है। स्टॉप करने के बाद आपको जो भी फ़ोटो को अपने गैलरी में वापस लाना है सिंपली आपको फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। जस्ट फॉर एग्जांपल यहाँ पर से हम ये वाला जो है फ़ोटो वॉलपेपर को जो वापस लाना चाहते हैं, यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया और यहाँ पे दोबारा से हम इस फ़ोटो को अपने गैलरी के अंदर लाना चाहते हैं। मैंने दो फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आपको जो रिकवर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो है तीन ऑप्शन देखने को आपको मिलता है। Save the file to a custom location पे आपको क्लिक करना है, बीच वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आने के बाद आपको ऊपर के साइड में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पे जो है आपका मोबाइल का नाम देखने को मिल जाएगा, गैलरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे हम होम पेज पे ही अपना फ़ोटो को वापस लाना चाहते हैं, सिंपली हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं। आपको जिस फाइल में वापस लाना है उसको सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो है सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं दो फ़ोटो फाइनली हमारे गैलरी के अंदर वापस आ गया। यहाँ पे मैं गैलरी को ओपन करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दोनों फोटो हमारे गैलरी के अंदर दोबारा से आ गया जो कि गलती से डिलीट हो गया था। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।